हेलोगाली कम फ्रेंद्स और आप सबीक एक बार फिर से सागत आनुमिड एक चैनल पर और फ्रेंद्स आज की स्फिडियो में बात करने माले एक बार फिर से 1 u i के बारे में यहाँ पर 1 u i के पर मैंने दो वीडियो अरी बना चुक हूं जो Samsung का 1UI 2.0 ने वाला है उसके क्या features होंगे हमाँ पर हमें कुछ information बताई गई है कुछ information मिली हमें काफी trusted source है जो कि है sammobile.com यहाँ पर बताया गया है कि 1UI 2.0 जो होगा उसके अंदर हमें जो है digital well-being का अंदर improvement देखने को मिलेगा वो क्या improvement होना वाला है उसका तर भी तर focus mode भी देखने को भी लेगा वो क्या है वो तो मुझे नहीं मालूम बट यह काफी interesting लग रहा है कि Samsung काफी interesting features को include कर रहा है अपने 1UI 2.0 में इसके अलावे भी बता जा रहा है कि Samsung और भी काफी सारे features include करेगा अपने 1UI 2.0 के अंदर अब वो क्या होंगे अब इतलग तो उनकी मुझे कुछ भी पता चलेगा आपको हमारे चैनल पर फॉर्मेशन मिल जाएगी और मैं यहां पर आप सभी को बताना चाहूंगा कि जो Samsung का 1UI 2.0 है यह basically Android Q के साथ में आएगा हाला कि अब तक Android Q officially release नहीं होगे उसके developer preview चल रहा है बट यहां पर जैसे Android Q release होगा तो definitely हम expect कर स कराया है सबी स्मार्टफून के अंदर अपने हो सकता है यह शाद Google Trouble की वजह से हो और यह कोई और रिजन हो यह हो सकता है Samsung ने अपनी डेवलपर टीम को चैन्ज कर रहो हो काफी अच्छी डेवलपर टीम है जो भी है बट मसा आगे मतलब इतनी जल्दी मैजरों सब्गेट मिलना अपने आप में ही काफी अच्छी बात है क्योंकि मैं Samsung को काफी टाइम से फोलो कर रहा हूं जो Samsung की J Series होती है इवन जो Samsung की High Midrange यानि के A Series होती है उसको मई जून जुलाई के महिने में Android मेजरों सब्गेट मिलते हैं इस बार जनवरी और फैबरी में ही Samsung की A Series को मेजरो काफी सारे स्मार्टफोन से मैं इसको पर वीडियो बनाने वाला हूं कि किसे स्मार्टफोन को रूट रुप्रूमेंस नहीं मिलेगा और Android Q वैसको बैसिकली Android Q के साहत मने वाला है और जिसे स्मार्टफोन को मिलेगा वह वो काफी लखी बाहिए इंपै प्रहण वह जाएगी जैक्ते हैं बेटरी पुर्फॉटी है यही होती Evetी अप्रादेक लिधो मैं आसक्योंविए ने अच्छ वीडियो के सीनि को